नमस्कार, एशिया न्यूज़ इंडिया में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं मध्य प्रदेश की कुछ प्रमुख खबरें। इंदौर के वेंकटेश ने आईपीएल करियर का पहला शतक ठोका। रेल यात्रियों के लिए अच्छी खबर। रतलाम लक्ष्मीबाई नगर और उज्जैन फतेहाबाद के बीच होगा दोहरीकरण। उज्जैन में भस्मा आरती करने आए तीन श्रद्धालुओं से ठगी। फर्जी टिकट बनाकर वसूले पैंतालीस सौ रुपये, एफआईआर दर्ज। अंबेडकर महाकुंभ, पंच महाक्रांति से सुधरेगा जीवन। अनुसूचित जाति की उपजातियों के लिए बनेंगे अलग अलग बोर्ड। भोपाल में पहली जीआईएस लैब बनेगी, सैटेलाइट कैमरे से पकड़ेगी अतिक्रमण। इंदौर में कचरा मिक्स करने पर पत्नी को टोका तो पेट्रोल पंप संचालक ने सफाई कर्मी पर तान दी रिवॉल्वर। इंदौर से लौट रहे मंदसौर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर की हादसे में मौत। भोपाल में 32 साल से जब्त वाहनों को रखने थानों में नहीं है जगह, एक के ऊपर तक एक रखे जा रहे हैं। विदिशा में तेरहवीं शताब्दी तक की 2000 से अधिक बहुमूल्य प्रतिमाएं खा रही है धूल। नौ दिन बाद फिर कूनो के बफर जोन को पार भागा ओबान, शिवपुरी के जोराई क्षेत्र में पहुंचा। बुरहानपुर में मिट्टी में मिला पानखेड़ा का केजीएफ, पहाड़ी से चार किलोमीटर दूर तक निगरानी रखता था माफिया फूल सिंह। सभी 800 टपरों के लोग तीर कमान से लेस रहते थे। हर टपरे में था पत्थरों का ढेर। ग्वालियर में घरेलू विवाद को दहेज प्रताड़ना का रूप देना कानून का दुरुपयोग, हाई कोर्ट ने कहा। कल और परसों मध्य प्रदेश के ज्यादातर हिस्सों में बादल छाने और बारिश की संभावना। इसी के साथ बने रहिए एशिया न्यूज़ इंडिया के साथ। धन्यवाद।